सो now Mirza international, अब देखिए ये तो एक ऐसा stock है जिसने सिर्फ आठ दिन में, ऐसे बाजार के अंदर आठ दिन में आपको पैसा दुगना कर दिया। लेकिन किस वजह से Mirza international के अंदर जो तेजी है वो किस वजह से आ रही है और क्या वो तेजी टिक पाएगी या नहीं टिक पाएगी, और ये जो डीमर्जर हुआ है उसके बाद Mirza international का, का क्या रोल है और रेड टेप का जो इनका ब्रांड है वो उसका क्या रोल है। तो सबसे पहली बात तो इनके पास छुपा हुआ ब्रांड था रेड टेप, जो कि लगातार ग्रो करता जा रहा है इंडिया के अंदर। अब Mirza international का जब नाम था ना, Mirza international को कोई नहीं जानता था। मतलब अगर आप, आप पूछ देना कि Mirza international stock का क्या मतलब ये कंपनी क्या करती है, तो किसी को सब ना ये बता दें कि इनका लेदर एक्सपोर्ट का वर्क है, लेकिन किसी को रेड टेप के बारे में ज़्यादातर पता नहीं था पहले। बाद में धीरे धीरे पता चला, क्योंकि लोग जो है ना जब प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो ढूंढते हैं उसका। कभी कभार जो इन्वेस्टर है वो उसका हमेशा उंगलियां जो है फ़ोन पे चलेंगी उसको ढूंढने की कि यार रेड टेप का stock है या नहीं है, तो पता चलता है कि Mirza international. तो धीरे धीरे लोगों को पता चलने लगा, लेकिन एक्चुअल में रेड टेप को वो वैल्यूएशन नहीं मिल पा रही थी मार्केट में, इसलिए कहीं ना कहीं इसको डीमर्ज करने की सोची और अब रेड टेप को अलग कर दिया गया है और वो सेपरेट stock अब लिस्ट होने वाला ब्रांड का। और अब Mirza international as a holding company और लेदर एक्सपोर्ट कंपनी की जैसा यहाँ पर रह चुका है। तो बहुत ही छोटी कंपनी है, जो आपको मार्केट कैप दिख रहा है जगह जगह अभी वो विदाउट डीमर्जर का दिख रहा है। मतलब अभी डीमर्जर के हिसाब से यहाँ पर जो है जिस तरीके से एडजस्टमेंट होने चाहिए, आपका प्राइस तो एडजस्ट हो चुका है, चार्ट एडजस्ट हो चुका है, लेकिन आपका जो मार्केट कैप है या फंडामेंटल है वो अभी एडजस्ट नहीं हुआ उस हिसाब से। तो जगह जगह अठारह सौ करोड़ का मार्केट दिखा रहा है तो वो कंबाइन दिखा रहा है, जो डीमर्ज हुई कंपनी उसका भी ऐड होकर ही दिखा रहा है, अभी अलग लिस्ट नहीं हुई। जैसी लिस्ट हो जाएगी वो हर जगह ना आपको डीमर्ज होकर जो नंबर्स रह गए हैं वो दिखने लगेंगे, आपका रेवेन्यू दिखने लगेगा Mirza international का कितना रेवेन्यू है, कितना पार्ट है, तो ये सारी चीज़ दिखनी है। तो अभी टाइम लगेगा वो सब डीमर्ज होने के नंबर्स का, ठीक है ना। तो अभी देखिए मैं आपको बता दूं, इस मार्केट कैप Mirza international जब पहले एक कंपनी थी, रेड टेप भी उसी के अंदर थी और Mirza international दोनों साथ साथ थे। तो मैं आपको बता दूं पहले 45% जो लेदर एक्सपोर्ट का बिजनेस है वो 45% वेटेज रखता है और रेड टेप अकेला 55% का कंट्रीब्यूशन रखता है Mirza international के रेवेन्यू में और प्रॉफिट में। तो आप ध्यान रखिएगा वो 55% वाले को इन्होंने अलग कर दिया, पैंतालीस परसेंट बचा है इसके पास। 45% जो आपका जो Mirza international के अंदर जो काम है वो अब लेदर एक्सपोर्ट और आपका as a holding company, as a holding company क्यों? क्योंकि Mirza international के पास रेड टेप की स्टेक है। तो मिर्ज़ा यहाँ पर जो है ना इस तरीके से वर्क करने वाला है। तो आपको तय करना है आगे कि आपको रेड टेप के साथ जाना है, यानी कि एक ब्रांड के stock में रहना है, या फिर आपको Mirza international के stock में रहना है जो कि अब लेदर एक्सपोर्ट और एक होल्डिंग कंपनी है। लेकिन मैं आपको बता दूं यहाँ पर अगर मैं Mirza international के पास अगर मैं पहले निवेश करता तो सिर्फ और सिर्फ रेड टेप की बदौलत करता, अदरवाइज मैं नहीं करता। तो मेरा तो ओपिनियन यही है कि मैं रेड टेप के साथ जाऊँगा, क्योंकि ब्रांड जो है ना सेपरेट जो करवा रहे हैं उसका एक रीज़न है, और ब्रांड जो है ना वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और लगातार वो रिटर्न बनाएगा। उसकी वैल्यूएशन बहुत डाउन है stock की, बहुत डाउन है उस, इस, उस stock की। अगर मैं मेट्रो से कंपेयर करूँगा ना उसको तो वो बहुत कोसों दूर है उसकी वैल्यूएशन। और कहीं ना कहीं ये जो डीमर्ज किया है वो कहीं ना कहीं इसका नाम चेंज करना चाहिए था Mirza international का। Mirza international की जगह मार्केट के अंदर रेड टिप कर देना चाहिए था। और इसको बस यहाँ पर ना लोग समझ जाते हैं कि ये रेड टिप का stock है भैया, ये रेड टिप का stock है। तो इसमें दोनों चीज़ें कंबाइन रहती, आपका रेवेन्यू ज़्यादा शो करता, जिस तरीके से बाटा, जिस तरीके से रिलैक्सो का कर रहा है, दोनों एक्सपोर्ट करते हैं लेदर को, लेकिन फिर भी एक ब्रांड है और दोनों स्टॉक्स एक जैसे ही है। तो इनको डीमर्ज नहीं करना था, इनको जो है ना इनका नाम चेंज करना था, उससे इनका काम बन जाता। अब देखिए Mirza international को समझने के लिए जो तेज़ी चल रही है उसका थोड़ा सा पता लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो लेदर एक्सपोर्ट स्टॉक्स हैं उनसे कंपेयर करना पड़ेगा इसको, Mirza international को। Mirza international का रेवेन्यू इस क्यू थ्री में लमसम लमसम दो सौ पचहत्तर करोड़ के आसपास का ही है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा दो सौ पचहत्तर करोड़ के आसपास का। मैंने जब सर्च किया कि कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ लेदर एक्सपोर्ट करते हो, उसमें एक नाम मिला सुपर हाउस का। सुपर हाउस को मैंने यहाँ पर क्यों लिया है, इसका जो रेवेन्यू है वो Mirza international से बिल्कुल सेम है, हुआ हुआ है बिल्कुल। मतलब आप डीमर्जर करके बाद जो नंबर देखें, जो नेट रेवेन्यू और नेट सेल्स आप देखेंगे ना, वो आपको सेम दिखेगा सुपर हाउस की तरह। तो कुल मिलाकर वैल्यूएशन भी हमें उसी से कंपेयर करना चाहिए। तो इस वक्त Mirza international का मार्केट कैप ना 918 करोड़ के आसपास है और इससे stock का 285 करोड़ के आसपास का है। तो कुल मिलाकर लेदर एक्सपोर्ट का मैंने ये देखा है कि लेदर एक्सपोर्ट के जो भी स्टॉक्स हैं उनको मार्केट के अंदर वैल्यूएशन ना वो बहुत कम मिल रही है, बहुत कम वैल्यूएशन मिल रही है कंपेयर टू ब्रांड, क्योंकि ब्रांड ज़्यादा यहाँ पर है और ब्रांड कमाता ज़्यादा है, ठीक है ना, ब्रांड ज़्यादा कमाता है कंपेयर टू आप लेदर एक्सपोर्ट का। आप लेदर एक्सपोर्ट बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हो उससे कमा रहे हो, लेकिन एक ब्रांड ना वो अपना जो है आपसे लेगा सौ रुपये का माल और वो बना करना वो पाँच सौ रुपये का टैग लगा देगा, वो साढ़े चार सौ में डिस्काउंट पर वो थोड़ा सा हटाकर कर देगा वो, ठीक है ना। तो उसके पास नेट नेट मार्जिन ना बहुत ज़्यादा बचेगा, बहुत ज़्यादा वो प्रॉफिट में रहेगा। सौ रुपये का माल खरीदे साढ़े तीन सौ के आसपास का वो प्रॉफिट कर लेगा ऐसे ही, ठीक है ना। तो वो लेदर एक्सपोर्ट कंपनी नहीं कर पाएगी, वो सौ रुपये का यहाँ पर जो है ना नब्बे रुपये वाला वो सौ रुपये में बेच पाएंगे, उसमें दस ही रुपये कमा पाएंगे। लेकिन ब्रांड ना वो अपना प्राइस टैग कुछ भी डाल सकते हैं, तो वो ब्रांड ज़्यादा कमाता है कंपेयर टू ऐसे stock के। लेकिन बैक बोन ना वो यही होते हैं। तो कुल मिलाकर मार्केट सुपर हाउस को वैल्यूएशन नहीं दे पा रहा है, उसके पास 285 करोड़ का मार्केट कैप है। Mirza international के कंपैरिजन सुपर हाउस का मार्केट कैप बहुत कम है, लेकिन रेवेन्यू और प्रॉफिट जो है ना वो सेम है। और आप सुपर हाउस का पी रेशियो देखिए 8.44 है, आपका इंडस्ट्री भी 66.51 दिखा रहा है सेम टू, और बुक वैल्यू आपका 394 है और आपका ईपीएस जो है वो 30.73 है सुपर हाउस का। तो इतने सुपर नंबर होने के बाद, इतना कम, मतलब अगर, अगर आप देखें सुपर हाउस को इतना लोएस्ट वैल्यूएशन पर काम कर रहा है ये, तो सब इन सब के चलते अभी तक सुपर हाउस के अंदर कोई भयंकर तेजी हमें stock के अंदर नहीं दिखी। जब ऐसे हैं, जब वैल्यूएशन निखरनी चाहिए वो वैल्यूएशन नहीं निखर के आ रही है उस stock के अंदर। तो कुल मिलाकर जब इनके साथ ऐसा हो रहा है तो मुझे नहीं पता, इसीलिए मुझे थोड़ा सा डर लगता है Mirza international के अंदर, क्योंकि उसका मार्केट कैप बहुत ज़्यादा निकल चुका है। क्या मार्केट ऐसा तो नहीं है कि वो डंप कर देंगे? इसका जवाब मेरे पास नहीं है, क्लियर एंड लाउड मेरे पास इसका जवाब नहीं है, क्योंकि मैं काफ़ी देर से इसके ऊपर रिसर्च कर रहा हूँ, मैं उसका पता नहीं लगा पा रहा हूँ Mirza international का। अगर मैं सुपर हाउस से कंपेयर करता हूँ तो Mirza international मुझे काफ़ी ज़्यादा महंगा लगता है, कॉस्टली लगता है, तो मुझे दूर हटने का उससे मन करता है, ठीक है ना। तो ये बात है। तो मैं ना, मेरी पूरी एनालिसिस यहाँ पर यही कह रही है कि भैया यार उस पर ना डिसीजन बनाना बहुत मुश्किल है। इससे बढ़िया यही होगा कि अगर मैं सुपर हाउस से कंपेयर करता हूँ और अगर मैं उस stock के अंदर बैठा हूँ, बहुत पहले से डीमर्जर से भी पहले मैंने लिया था और डीमर्जर के बाद मुझे दोनों stock मिल रहे हैं, तो मैं तो सीधी सी बात है एक स्टॉप लॉस मेंटेन करूंगा और मैं बना रहूंगा, और जो तेजी होगी वो रहेगी। लेकिन कुल मिलाकर कहीं ना कहीं मुझे वो तेजी बुक भी करनी होगी, क्योंकि ना वो ठीक है, वो जो भी है आपका मार्केट कैप 918 करोड़ है, अगर मुझे यहाँ पर सौ रुपये एक सौ दस रुपये का लेवल अगर दिखता है तो फिर ओके है, मेरे लिए ठीक ठाक है, मैं इतना ही देखूंगा। बाकी मुझे नंबर जो है ना, मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है वो ब्रांड, वो रेड टेप, और वो इस stock के अंदर है नहीं। तो भैया आगे ये बढ़े या ना बढ़े, मैं जाऊंगा अपने ब्रांड के साथ। तो अगर आपको लगता है कि आपको ब्रांड के साथ रहना है तो आप रेड टेप की तरफ जो है ना, जो stock लिस्ट होने वाला है, आप उधर की तरफ देखिए, और ऐसे नहीं कूद पड़िए। उस ब्रांड की वैल्यूएशन, उस ब्रांड का मार्केट कैप कितना है, इसके साथ साथ उसका पी रेशियो कितने पी रेशियो पे लिस्ट हो रहा है, क्या बहुत हैवी वैल्यूएशन पर तो लिस्ट नहीं हो रहा? वैसे तो बहुत हैवी वैल्यूएशन इस कंपनी की कभी थी नहीं, ठीक है ना, ये हमेशा सस्ती रही है, तो वो भी कहीं ना कहीं सस्ता लिस्ट होगा। अगर वो सस्ता लिस्ट हुआ तो वो आगे के लिए मल्टीफोल्ड रिटर्न आपके पोर्टफोलियो बना के दे सकता है रेड टेप। तुरंत नहीं, लेकिन आगे के लिए वो इतना स्ट्रॉन्ग एंड पावरफुल stock होगा, आप सोच भी नहीं सकते। आप मेट्रो को कंपेयर कर लेना, वो चौबीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैप पर बैठा है, और कल मैं मेट्रो को कंपेयर कर रहा था Mirza international के नंबर से, दोनों के नंबर आसपास ही दिख रहे हैं। तो कुल मिलाकर उसकी वैल्यूएशन टेन टाइम ज़्यादा है Mirza international से। तो एक बार रेड टेप stock लिस्ट होने दीजिए और उसके बारे में पढ़िए, ज़्यादा बेहतर है, उसके बारे में जानिए। अगर आपको फिर कुल मिलाकर यहाँ पर यही है कि आप अगर इस stock के अंदर हैं, आप एक स्टॉप लॉस मेंटेन करिए, वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तेज़ी जो है वो हमेशा रहती नहीं है, और तेज़ी जब फिजल आउट होती है तो बहुत बहुत बुरी फिजल आउट होती है। इसके अंदर एक गैप भी छूटा है पचास रुपये पर। गैप थोड़ी ये कहती है कि आपका हो ना हो, आपका गैप फिल ज़रूर होता है। अगर ये चलता रहा चलता रहा, क्योंकि वो कहीं ना कहीं रुकना तो है ही, अगर वो वापस मुड़ा तो पॉसिबल है कि ये गैप फिल करने के लिए मुड़ेगा, वो कहीं ना कहीं पचास रुपये तक इस stock को ले आएगा। तो ये सारी बातें एट द एंड. अगर आपको रिटेल वाला पसंद है, आपको एक ब्रांड पसंद है, आप रेड टेप की तरफ देखिए। अगर आपको लेदर एक्सपोर्ट और होल्डिंग कंपनी चाहिए तो आप Mirza international की तरफ देखिए। तेजी कहाँ तक होगी पता नहीं है, यहाँ पर मंदी क्या बनेगी पता नहीं है। आप एक स्टॉप लॉस मेंटेन करो, मंदी होगी तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, आपका पैसा बच जाएगा, ठीक है ना। सो उम्मीद है आपको बहुत सारी चीज़ें जानने को मिली होगी। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अगर आपकी इस वीडियो को प्रॉब्लम है, कुछ पूछे, कुछ बताना, कुछ कहना है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कहिए। और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।